केजियाच में एक लड़के और एक लड़की का जन्व हुआ है वो चल्ला चल्ला कर रो रहे थे ये मासूम सा दिखने वाला लड़का रिशी है और ये दोनी मूडू लड़की है राधा ओहो इन दोनों के जन्व का टाइम दो देखो अच्छा है ना रामडू और चंटी बच्चों के फादर्स लेकिन ये कोई नॉर्बल फादर्स नहीं ये हैं फ्रेंड्शिप के प्रैंड एम्बिसेडर्स मेरा मतलब हमारे कहानियों के करन जुम के जैसे सच्ची दोस्ती की तौर पर नोंने घर भी एक जैसा एक साथ बनवाया है अब आया छटा महीना और दू छुड़वानी की दस्मी राधा और उसकी भाई बेहन सब इंतिजार कर रहे थे कि वो फैले किसे पकड़ेगी वहीं दूसरी तरफ निशी की पैरेंट्स उसके भाई और उसकी दादी भी इसी बात का इंतिजार कैसे कर रहे हैं मैं सोच रहा था कि वो क्या पकड़ेंगा है है क्यों रूक गए है हाथ पकड़ो हाथ थो उन्होंने तब ही थाम लिये थे कि दिए है मैं तेरी लिए गिफ लाए हो हम सच में मैं भी तेरी लिए गिफ लाई हो देखा मुझे ऐसे ने वान टूरी ओपन एए, से मिए नग्यूट एए, हमारा बर्दे है एपी बर्दे रदा एपी बर्दे रिशी राकेश आज मेरे बर्दे है एपी बर्दे रदा थैंक्स एपी बर्दे रदा इतना लेट क्यों रिशी मुझे कबसे भूग लग रही है रादा राकेश से बात करना छुड़ दे ऐसा क्यों बस बात करना बंद कर दे ठीक है चलो खाते हैं आना ए तुने इंग्लिश का हमवर्ग कर लिया राधा राधा मैंने तो अपना कर लिया तु मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रही मुझे तुछ से बात नहीं करनी और ऐसा क्यों रिशी ने मुझे मना किया है क्या मतलब जो वो को लेगा वही करेगी हाँ ठीक है राधा मुझसे बात मत कर सर आज टेस्ट ले रहे है यह सवाल मुझे समझा दे प्लीज राधा ठीक है यह लास्ट इन फाइनल है हाँ ओके सुनो यह x2 y2 2xy हमारा फॉर्मिला है अब हम क्या करेंगे हमें यह बनाना होगा और x2 रिशी रिशी तो क्या कर रहे है रिशी छोड़ उसको ह्ये रिशी किसी दानस की तरह क्यो बहेव कर रहा है मुझसे कोई बात करेंगा तब उसे मार देंगा तू पागल है क्या पढ़ने इसे तो जान समाना चाहिए रिशी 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 मैं एक लड़की हूँ और फिर भी तुने मुझे थपड मारा मैं आ तुछ से बात नहीं करूँगी चाया से किसे फर्क परता है मैं तुछ से कभी बात नहीं करूँगी अचल जा हे रिशी जब तक तो पहले मुझे से बात नहीं करेगा मैं तुझसे बात नहीं करूंगे यह याद रखना पहले तुने मुझे थपड मारा था जब तक तू पहले मुझसे बात नहीं करेगी मैं तुझसे बात नहीं करने वाला समझी तू यह याद अरे रिशी कहा है वो तो नीचे है ए रिशी कहा है क्या हो क्या किसी ने राधा को किड्नैप कर लिया कौन सी बड़ी बात है तू क्यों परिशान है भाई रिशी के होते हुए कोई राधा को छेड़ नहीं सकता मतलब बॉय अलड़ी फील्ड में एंटर कर चुका है राधा राधा यह क्या हुआ तुझे किड्नैप करने का प्लान था हमारा लेकिन क्यों अपनी बहन की आँखों में खुशी देखने के लिए मैंने अपने जीजा को पार आगा बहन मजे कर बॉय एए तु मेरे बास क्यों आ रही है मैंने कहा बास मता ना बास मता ना नई बास मता ना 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 क्या यार, आ जाना भाई, थोड़ा सोडा मिक्स करना चाहिए था ना, टाइम देखा है क्या हुआ है? तूने भी मुझे डिस्टर्ब करने के लिए क्या टाइम चुना है, इटियट? तू तो गया, तू गया तेरी तो, रुक, रुक ना, तेरी, रुक, रुक, एह, तेरी, एह, यह, तेरी, दिए रुपो, आ, जाना, रुक तो, तूम फिर शुरू होगए, एइ बालू, तूम सुभह सुभह एक दूसरे के पीछे क्यों पड़े हो? वे लुडिया आज तो ये गया मेरा ऐसा मत करो वो तुमसे बड़ा है अरे मामा मा मा अरे अरे क्या करे ओ अरे प्यांसी सबसी है अब यह पिति हूं मजें क्यूं मारते ने दिया पिछा इसे में तो कुछ बोला कर तो इस बागवास की वजह से इतनी जल्दी उठी है यह समझ नहीं आ रहा है क्या हुआ पुजी उम्हारे हादों में तो स्टेटोस्कोप होगा तो यह कलर्स और डिजाइन्स क्यों ऐसा नहीं है भाई कहीं तो कोई डॉट गलत है उसने पूरा डिजाइन खराब कर दिया है यह सब ऐसे क्यों भाग रहे है इसमें नया क्या है उसने कोई सपना देखा हो और इसका भाई उसे छेडा होगा एह रुक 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 रारा कुई डिजाइन वारे रेचल देखते हैं लगता है यहां कोई मुझे याद कर रहा है कौन है रे क्या रे सुबा सुबा कहा है तुने कुछ नहीं प्रो इतना अच्छा सपना देख रहा था इसमें डिस्टब कर दिया ड्रीम यह ड्रीम गर्ल मेरी ड्रीम गर्ल कौन होगी तेरी भेहन के लाबा अरे मेरा मतलब ड्रीम है गर्ल कॉलेज फिलिसिटेशन फंक्शन है ना सबको एंब इसके डिगरी मिल रही थी बस तुम्हारी भेहन को चालाग पाउडर मिला है इस बंदे नो उस ड्रीम में डिस्टब कर दिया इडिट उसे क्यों पाड़ेश्रान कर रहा हूँ यह हमारी महालक्षमी है इस से हमारी सफलता चलती है अरे बाबा तुम पैदा हुए तो उनका सबको चैता पापा यह महालक्श्मी है तो मैं कौन हूँ? तुम धानलक्षमी से कम हो क्या हाँ कल आपने प्रोडक्षिन क्यों बंध कर दी आपके पास तो आणलक्षमिया होती अरे आपके भस गयाँ चलो चलते हैं आसे चलो चलो ठीक है कल मिलते हैं तुमारी महालक्षमी नटेजाइन बीच में कुछ होड़ दिया अ पता चल गया टिक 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 बहुत सारा लोग प्लैन बनाते हैं लेकिन कुछ ही उसमें गिरते हैं ये क्या था? हीरो बन रहा था इतनी आसानी से गिरी गया अभे नहीं प्रो तेरी बेहन ने तो पैदा होते मुझे गिरा दिया था क्यारे, मुझसे नजर नहीं अटा सेकता? मेरे ही सपने देखता है मुझसे ही प्यार करता है हां? लेकिन मुझसे बात करने में इगो आफ्टर आल तुम तो ऐसे ही हो फिर भी इता कमन मैं तो इतनी सुन्दर हूँ मुझसे में कितना गमाट होना चाहिए अब देखना, अपने नेक्स्ट बात्री से पहले मैं तुझसे पहले बुलवा कर मानूँगी सब सर्ल कर दूँगी अगले बात्री तक वेट क्यों करना? मेरे लिए 24 गंटे भी ज्यादा हैं अगर मैं चाहूं तो सेम्बल दिखाऊं क्या? हम पहले बहुत देख चुके हैं रो अभी तक कुछ और था, अब कुछ और होगा बताऊंगा नहीं, तुझे दिखाऊंगा हे राधा, तुम आंटी के घर जा रही हो? रिशी के यहां मिठाई दे देना, उसे यह बहुत पसंद है कौन, वो अगले कड़का लड़का? ए, उसका अच्छा नाम है रिशी, तो उसे पडोसी क्यों बुला रही है? मेरी मर्जी, मैं उसे ऐसे बुलाती हूँ वैसे, तुमारी अपनी बेटी के लिए बन नहीं है, लेकिन उस पडोसी के लिए है वो शर्माता है, उसके सामने जो होता है, वो नहीं खा पाता लेकिन तू तो अटारी से भी खूद कर खा लेती है मतलब, मुझे कुई शर्म नहीं है? छे, मैं आप कुछ नहीं कहूंगी हे, रादा इसे साथ लेती जा, अरे, सुन अंकल टाइम हो गया, मैं तुम्हारा इंतिजार कर रहा था, आओ, बैट जाओ घर में डॉक्टर है, फिर भी आप मेरा वे क्यों करते हो? इससे पता चलता है, इस पर कितना भरोसा करते हो? गमंडी नेच कहें कि इसे थोड़ा हराम से नहीं कर सकते मैं हराम से करूं हाँ? तो फिर पडोसी से ही करवा लो ना? क्या? तुम मेरे घर में हो और उसे पडोसी ही बोल रही हो देखो अंकल, वो कहीं पर भी हो पडोसी ही रहेगा, आपको कोई प्रॉब्लम है? आहा, वा मा, हाई-फाइव, कुछ ज्यादा फास्क नहीं हो रही हो हाँ? ठीक है बुडिया, दात को देखता हूं मैंने कुछ नहीं कहा कुछ नहीं कहा, करेक्ट है अगर उसे टाइम से पहुचना है तो, मैं ही एक उप्शन हूँ क्या हो पुजी, कोई प्रॉब्लम है? स्कूटी स्टार्ट नहीं हो रही है रिशी, क्या साले? इसके भाइक में प्रॉब्लम है मकेनिक नमर सही न? लिफ्ट दे ना, एक ही तो कॉलेज जा रहे हो तुझे बात नहीं करनी न, तो मत करना मेरे भाई, एक बड़िया टेकनीक बताता हूं जिसे जरूरत है, वो लिफ्ट के लिए बोल सकता है भाईया, मैं लिफ्ट के लिए किसी को नहीं बोलूँगी आप चारे हो तो आपके साथ चल लूँगी वर्न आटो ले लूँगी ठीक है, ठीक है, मैं ड्रॉप कर देता हूं पॉलिटीशन जो है, सुभा सुभा सोशल सर्विस साले कमीने, मेरी बंदी बने सर डाल रहे है यह समस्क्रापितनी सभाई your maat आपए देरा बेटा, में युए जोफ्क्राइज बहा है यह स्वाना इंकियू क्या हुआ? तो ने ये क्यू ले लिया? चाहता बहुत बढ़िया चीजह साले सावब अभी पता चला। ये क्या है? ओ, सादे सहाब, तो फ़ारा फॉन बच रहा है। सर, शुरू करो सर, दस मुनिट में आ रहा हूं सर, ओके सर, ए रिशी, जल्दी से इसे कॉलेज डॉप कर दे। अब, ऐसे नहीं साब, साब, कॉमेडी, कॉमेडी है, सीरियस, सीरियस है, तू जा। गोवर्ना बंगर, और पागाडी सेर, अब। मेरा जीजा तो रॉक्सतार है, एक पॉल और साला सबकु सेटल, है। कॉंग्रेट्स प्रो, फाइनली सेटल हो गया। यह अलग बंदा है। तुम यहां कैसे, पैच अप हो गया क्या। तू कैसे आई। आटो से। आटो वाले से तेरा पैच अप हो गया। यह क्या है, जवाब उसने दिया और तुने मुझे मारा। लिफ्ट के बाद थैंक्स कुन बोलेगा। ओय, पाता नहीं, प्लग निकालेगा तो दात निकल सकता है। अरे यार, उसे बता चल गया। तू है तुछ पे, मुझे लागा सब कुछ सौट हो गया होगा। बाइक पर लाने के लिए तुने ये प्लैन बनाया। अर्जुन, सर, पॉलिटकर करियर कैसे चल रहा है। अच्छा है सर, मुझे अच्छाई से ज़्यादा बुराई खतम करने के लिए काम करना है सर। ये तो बहुत अच्छा कर रहे हो। यूथ लीडर, अर्जुन परसाद को आपने फाइनल कर दिया क्या। अर्जुन परसाद जैसे को मैं यूथ लीडर देखता है। बिलकुल सर। अर्जुन परसाद जैसे किसी को मैं यूथ लीडर देखना चाहता हूं और पॉलिटिक्स में बदलाओ चाहता हूं। राजनीती में कोई कैरेंटी वैरेंटी नहीं होती है। आप किसी और को ट्राइ क्यों नहीं करते। ये गलत है मिनिस्टर साथ। मिनिस्टर जी, आपने मेरे बेटी को क्यों रिचैक्टी किया और उस कल के लोडे को परमोशन दे दिया क्यों। मुझे अपनी ताकत दिखाने पड़ेगी। अभी के लिए कर दो। सर, मिडिल क्लास फैमिली का बैक्ग्राउं। आई आई टी मदरास से अम्टेक। पैशन के लिए पॉलिटिकल एंट्री। आपने कभी फेलियर एक्सपिरिंस किया है सर। नहीं सर। क्योंकि मैंने अपनी लड़ाई कभी नहीं छोड़ी है। कारे करता हूं और पार्टी के लीडर के अचानक डिसिजन के वज़ख से राना एस यूज लीडर ये सब क्या है। आगे बढ़ने की दिताकत दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अपनी कमजोरियों को भी छुपाना सीखो। पार्टी यूथ लीडर अरजुन परसाद को देक्लेयर करता हूं। एक छोटी से पोस्ट के लिए तुमने हमारे बिजस दिखी है। मैंने तो पोस्ट मांगी है नहीं सर। मुझे तो वो चाहिए भी नहीं। आपकी इज़त वो मैंने खराब नहीं की। सुनिये। जैसे आपके लिए अपनी इज़त जुरूरी है। वैसे मेरे लिए मेरे पार्टी के इज़त जुरूरी है। इज़त। मिलते हैं। आल दे बेस्ट। माजी। हाँ। वो आने वाला है थोड़ा जल्दी करो। कर रही हूं कर रही हूं। यह लो रखो यहां दो। है रिशी क्या कर रहे हो फूल नहीं लगाया। जल्दी करो। अरे जल्दी करो टाइम नहीं है। क्या कर रहे हो। जानते। कैसा है आज़ा आज़ा। बढ़िया। अरे ऐसा नहीं है भाईया यह हमारा लड़का है। वाह ऐसा लग रहा है सारी दुनिया हमारे साथ उगाडी मना रही है। लेकिन हम लोग तो साथ में उगाडी पर वो कहा है। वो कहा है। सब आइटम्स तयार है अचार बनाते। इसमें नीन के पत्ते नहीं है। आरे वो तो मैं डाइनिंग टेबल पर ही छोड़ाई। अलो। मैं हुना हां। देखा। चलो आओ। फूल यहाँ है। लेकिन मेरा लव कहा है। कर दो मैं पर दो कि अँड़ाई। झोलो आरे वो खश प्लाइबल कर दो कर दो सबसे पहले इनका दोस्त आता है कैसे हैं भाईया? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बनी है कमाल की, मज़ा आ गया आउना भाईया, बैठो पैठो नभीया अप उड़ गई तो क्या खबर है? मेरे छोटे बेटे की शादी है, उसका कार्ड देने आया हूँ थैंक्स भाई तुम दोनों को परिवार समेथ शादी में जरूर आना है घर में शादी है, हम लोग क्यों नहीं आएंगे, जरूर आएंगे क्या बात है, दोनों को एकी कार्ड दे दिया तो बुरा लग गया क्या ऐसा नहीं है कि मेरे पास कार्ड नहीं हाँ, कार्ड है पर कार्ड में भी दोनों को मैं अलग नहीं करना चाहता हूँ बस इतनी सी बात है तुम दोनों के पिता आपस में बहुत अच्छे दोस्त है चलो भाई मैं चलता हूँ अरे खाना खाकी जाहिए ना अरे नहीं बहुत सारे काट बाटने हैं भी ठीक है आईएगा अच्छा चलता है बिलकुल बाई ए बालो ए रिशी अच्छे कुछ काम है घरा बहुक लगी है खाकर आता हूँ मेरे पास इंपोर्टेट चॉक्लेट आई है इंपोर्टेट हाँ एई शुरू के कॉल आया था कुछ इंपोर्टेट मैटा रहा हाई अच्छी अंकल अरो रिशी रिशी तोई तोई ठागा कम बेबी इसको भी डाल दो आजा अच्छी अंकल मैं बस अभी लेंज करके आया मा ने क्या बनाया है चेकन करिया आंपी चेकन ऐसे द्योहार के दिन पे चेकन कुछ समझ नहीं आया अचेकन नहीं छोले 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 तो हमें भिंडे क्यों बेजी जीजा को बसंद है ना उनके लिए मनाई है सच्ची भाई आपने कबसे भिंडे खाना शिरू कर दिया राक्षा सी सुबह से कुछ इंपोर्डन काम था मैं आ तो स्कॉट्लेंड दे लांड अफ विस्कीज एक दोस्त से अमंगवाई है तु मेरी एजल है वो क्या है ओ रस्सम क्या जुपा रहा है रहे कुछ नहीं जी जा कुछ नहीं को बोला कुछ नहीं है क्या है वो कुछ नहीं है बता बता इदर ला चॉक्रेटी तो है ऐसे की शुपा रहा था भाई था बोल रहा था न एक लेलू या थैंक्स मैं या फटन आफ सीनो लूमे आगया बतना आहसीनो लूमे आगया बतना आहसीनो लूमे आगया में मेरा ये अच्छुना है हकिनो में में आपया कि अच्छ पेस्टिवल का अट्मस्फियर यहां बना हुआ है कुछ तो मिसिंग है कुछ तो गड़बड है अगर हम भाईया को यहां बुला ले तो सब ठीक हो जाएगा तो सीन क्यों बनाना चाहती है छोड़ना अगर सही बंदा मुझसे रिक्वेस्ट करे तो मैं सोच सकती हूँ दुश्मनों से भीक मागना हमारे ट्रेडिशन के खिलाफ है जो करना है करने दे तु पागल है क्या इसे और क्यूक सा रहा है पहले जाकर पैक ठीक से बना तो क्याम कर इसे मैं देखता हूँ न सॉरी मैं न फोन करने जा रही हूँ लगा रही हूँ मैं फोन यह क्या है कैसे बोड़िया जैसी सरक गई है उसको करने बोला हेलो राधा कैसी है तू सब ठीक है न मुझे क्या हुआ है क्या मतलब ग्रूप में उसने मैसेज डाला है कि तो सीडियों से गिर गई है चे राधा गड़िपोन अक्सा लगा गिल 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 अब क्या अब क्या हुआ है फाइनल समिस्टर एक्जाम का नोटिफिकेशन आया है, 21st से एक्जाम शुरू हो रहे है, चल कैंटेन चलते है, यू मैंने तुम ही पहले ही आती है, नोटिफिकेशन तो भी आया है, इन्होंने तो भी से शुरू कर दिया, कुछ भी हो भाई, ये अपने कॉलेज के बेस्ट पाइज है, मुझे क्यों मारा, क्यों न मारू हूँ, एए, कि तरा, किया है, बाईए, गर्मा करम समोसा है, लोग है क्या, वा अरड़ी दो खा चुका है, तो निकल, एए, तुम दोनों तो एक दुसरी से बात करते नहीं, और हमें बेस्ट लवर्स मानते नहीं, ये सब हम क क्या है क्या मतलब क्या तुम दोनों ने मुझे एक-एक करके थपड मारा और मैं तुम्हें ऐसी छोड़ दूँ तुम्हें पता भी है कि तुम दोनों की एगो की वज़े से ये बैच कितना ज्यादा सफर कर रहा है हमारी वेज़े से क्यों सफर कर रहे हैं एक्जांपल कितने एक्जांपल बताओं बता तुम में से किसी को याद भी है कि ये बकवास कैसे शुरू हुई थी वो पूछ वो पूछ रदा कि क्या वो होचा हमारे सामने काटेंगे अरे हमने कितने काट लिए वो क्यों डर रहा है एक की बार में कार तेंगे वाई प्रफेसर गुद मॉर्णिंग सर मॉर्णिंग मॉर्णिंग ये डिसक्शन लाब है तुम सब यहाँ पर एक साल बिता होगे किस के साथ सर आपके साथ अरे बॉस ठीके तेरे घटिया जो क्या काम नियाएंगे इन डेड बोडी के साथ गेट दा बोडी गेट भी दा बोडी तुम सब अपना नाग क्यों बंद कर रहे हो मैं तुम सब के दाम तोड़ दूँगा आदर आओ, हटाओ ने ये प्रोफेसर आशिरवादम है अपनी बॉडी इस लैब को देकर महम काम किया है हेलो सर, हावर यू आशिरवादम जी का आशिरवाद लो सब अपने हाथ जोड़ो जल्दी से हाथ जोड़ो परणाम सिर एक्चुली, आशिरवाद सर हाथ परणाम है अए एकार, ये सी लिच्टेटेज्टेटर आशिर, जिच्टेश आशिर, वी जाए योच्टेश न दे वखाया? हाथ में जात एक अवादम जाए इसे प्रकड़ो अब मैं पूरी क्लास को दिखाता हाँ इस बीष्टिक है, इस टेख मुक्राइब रॉकी सबस्तो है? बीष्टिक दिए प्रियरते है दोट प्रम पुष्टिक है हम क्यों है ट्रभा जोड़ां सब्सक्राइब टिंगे साथ कोई आपले भी कंपल अगए एड़ी आपले लिए और एड़ीटवल यह है प्रोफेसर ली ने पूरे बैच को डीन के सामने खड़ा करके हमारी बेच की थी लेकिन तुम वहाँ भी नहीं रुके हाँ, क्लास में लडते हो लेब में लडते हो, स्पोर्ट्स में लडते हो तुम तो कैंटीन भी नहीं छोड़ते तुम लोगों को रियलाइज होना ही था जब तक तुम्हारे बैच में यह दोनों रहेंगे तुम्हारे बैच का यह होगा ओके, इंजोए सर, आप इन दोनों को कुछ देंगे नहीं हाँ? सॉलूशन सर हम, सिंपल इनकी एको इनकी इंटेलिजन्स के साथ खत्म हो जानी चाहिए अगले समस्टर एक्जांस में जिसका भी टॉप स्कोर आएगा वो जीतेगा हारने वाला जीतने वाले से माफी मंगेगा और बात शुरू करेगा ओके ना? अम ओके सर थैंक साले अपनी बेहन से माफी मंगवाने के लिए है रे दामाज जी ये फालतू की बक्वास छोड़ो ओके है या नहीं वो बताओ ओके सर ओके काश तुम भी शादी में साथ चलती फाइनल एक्जाम से आंटी वरना हम वरना मैं साथ चलती यही तो कंट्रोल होना चाहिए हम या नहीं हैं तो तुम लड़ाई मत करना और अच्छे से पढ़ाई करना जीजा जी सिगनल हो गया है अहां चल्दी करो चल्दी करो आई आई हे ख्याल रखना हाँ ठीक है बाई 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 अपना ख्याल रखना बाई बाई अच्छे से पढ़ना बाई राधा तो बहुत पढ़री है वे लेकिन तू नहीं पढ़ रहा है प्ढ़ने की ज़रूद नहीं है, भी यह तो गलत है करना पड़ेगा ठीक है, तो ब्लेंड क्या है? अबी, मेरे और उसके गर में कोई नहीं है बच्छी रात में बिल्कुल अकेली होगी ठी, मुझे नहीं बताता कि तु इतना गर जाएगा तू भले ही उसका कटर दुश्मन है लेकिन मैं उस जैसे फूल को वो तीन दिन तक नहीं उठने वाली और हम जीच जाएगे क्या आइडिया है तेरा? तुझे ना छोड़ूंगी ने कितना खटिया प्लान है मैं कमबाइन स्टडीज के लिए तेरे घराऊँगी अईना, वाडिक बले शौक है चावे नुँ एककड़ना वते लेका इपाडिक पिच्च ड़े धरीवते उन्टेड़ू लेक्क सारी चेसा लेक्क पोते, मन तोम्य आटला? टुरेशा! लेक्क कग पिर एकक इए至 ऑड़ू लेक्क पोतब लेक्देदा लेक्दे, मन तोम्य आटला? आपकी चेह सब्सक्राइब कर दो कर दो जो. मुझे डिस्टर्ब करना ही उसका टार्गेट है मैं तो घर जा रही हूँ लेकिन क्यों नीचे चलका रूम में पढ़ लेते हूँ यह बहुत कॉम्पिकेटिड है इसका यहां होना ही प्रॉब्लम है अगर यह कॉम्पिकेटिड है तो मेरे पापा कॉम्पिकेटिड के बाप है अगर यह सैडिस्ट है तो मेरे पापा सैडिस्ट के सिंबल चल दिखाते हूँ पापा पापा क्या हुआ मेरी बेटी पड़ो उसके लड़के हमें बहुत ही जाधा डिस्टरब कर रहे हैं हम इस रूम में पढ़ाई करेंगे मक्खी मैं मक्खी को भी खुषने नहीं दूंगा तुम जाकर पड़ो नेरे पापा यह मैं पुस्ची वस्तरा नंडी परगा तेस्तरा नंडी हम् रंडी रा यह इंट रा, नातो ने आतला हम् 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 आप है उसका पती पहले दरवाजे पे औप फॉन पे तुझे लगता है उसे पता लग जाएगा हाओ आप हम् कौन था जो दरवाजे पर था वही फोन पर था फोन शाय तेरे लिए है उठा जल्दे हाँ आ रही है हलो एरे नहीं फोन तो उसकी पत्नी न उठा लिया मुझे लगता उसे पता लग जाएगा कौन था तो अब यहां तक गिर गया है क्या बोला अब तेरा भेर बाहर आ गया इसलिए ओवर एक्टिंग कर रही है मेरा अफेर मतलब तुम मुझे पर शक कर रहे हो क्या बोला जो सुना यह सांट कैसी है मेरे पापा यह तो बहुत तेज है मैंने बोला था मेरे पापा अपनी शिकल देखी है एक और चाहिए यह वो मर जाएगा ना मेरे पापा देख बेटा तेरी मार है चलो आपका थोड़ी काफी दे रही है फिर से यह क्या था तेरी पापा तुम बहुत पावरफुल है ना महों जादा पावरफुल है यह उसी का प्लान होगा बतारियों मैं आप मुझे घर जाना है चेह स्टार्ट नहीं हो रही है बोला था ना यह उसी का प्लान होगा होटो ओकी बाई शेयर्ड आटो नहीं उसे बता दो क्या रहे इससे पता नहीं है क्या मरके को काटने से पहले बताते हैं क्या लोजिक तो है डरने की बात नहीं है तेरा भाई और मैं बहुत अच्छे दोस्त है उसने मुझे गिफ्ट दिया था रिटन गिफ्ट तो देना बनता ही है ना लोजिक तो है भाई इस लड़की को कहा ले जाना चाहिए ये रादा बीच खाली हो गई है बिल्कुल सही कहा तेरा लोजिक सही है अगर आपको मेरे भाई से कोई दिक्कत है तो वह आपके आपस की बात है जो आप मेरे साथ कर रहे है वो फेर नहीं है अरे इसमें भी लोजिक है तो फिर इसे बैलेंस कैसे करेंगे सिम्पल है भाई कौन बनेगा क्रोड़ पती जैसे इस लड़की को भी तीन लाइफलाइन दे रहे हैं फर्स लाइफलाइन क्या है फोन है प्रेंड जिसको चाहो उसे फोन कर लो जिस व्यक्ति को आप फोन कर रहे हैं वो अभी व्यास्त है क्रपया थोड़ी देर बाद कॉल करें फर्स लाइफलाइन चली गई सेकंड कौन सी है ओडियंस पोल है भाई जो चाहते है कि लड़की यांसे चली जाए वो हाथ हैं चल दी से ये भी चली गई तीसरी कौन सी है 50-50 चॉइस है भाई ये हारने से डर रही है इसलिए 100% कर देते हैं क्या चाहिए ठीक है कर लो पहली रिंग में ही फोन उठा लिया लवर है क्या लोजिक है भाई उसने फोन उठा लिया उससे बात करो मैं ऐसे बात नहीं करती वोश आ जाएगा क्या अने दो इसके फोन करते ही तु यहाँ आगिया हम सब को हरा कर तु यहाँ से से ले जाएगा क्या अरे क्या भाई मौसम अच्छा है इसलिए पी रहा हूँ सीन अच्छा है इसलिए देख रहा हूँ जस्ट स्कूर्टी देने आया था यहाँ क्यों बैठा है तु बेशरम कहीं का करेक्टर भीया तुम्हें शरम आने चाहिए इसने फोन क्या किया तुम तो आदी रात को उठकर आ गया मैं मैं आया आकर क्या उखाड लिया इन लोगों को मारने की बचाए सिगरेट पीरे उच्छी मुझे तुम्हें अपना पडोसी बोलते हुए भी शरम आ रही है जिराफ जैसे खड़े होने के बचाए कुछ कैर मैं क्या करूँ यह तुम्हारी किस्मत में है बार्निंग रेलवे स्टेशन से लेकर केंटीन, लाइब्रेरी, इवनिंग टेरेश तक तु जहां गया मैंने फॉलो किया तुझे लगा मैंने तुझे डिस्टर्ब किया मैं तो बस तेरे साथ रहना चाहता हूँ वो भी चोड़ो, तुझे लगता है मैं तरे फॉन की वज़े से आया हूँ तेरे फॉन से पहले यहीं था तुझे कैसे बताओ दस साल क्यों, ऐसे ही जीते हैं बाई तुमने मुझसे बात करी इसके बात कोई क्या बोलेगा अच्छा गासा इंसान भी गुलाम बन जाएगा भाई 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 बस एक सेलफी भाई अब सेलफी काई को तुमारी वज़ा से दस साल का सालेश दस मिनट में टूट गया तुम तो सेलेबरेटी हो भाई इसका स्क्रीन सेवर बनाऊंगा तुझे फाइट करने का मूड है क्या भाई फीलिंग में मज़ा आता है भाई एक सॉंग ट्राइग करूं क्या एए क्या भाई बिना लोजिक पत्थर्ज खेल रहा है क्या भाई बिना लोजिक पत्थर्ज खेल रहा है क्या भाई बिना लोजिक पत्थर्ज खेल रहा है क्या भाई बिना लोजिक थी जा नवे है हाँ है हाँ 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 करता हूँ तू का जाने लगा सोरी ब्रो आई है वे लोजिक नो ब्रो यू आप तुम मुझे मारोगी आई हम फिप्टी आई कैन नट बिर इट ब्रो इस इस गुट फॉर में इंटेलिजन लोजिक शुक्रिया भाई तुम्हारा मुझे चमाकता रहे अब ये डंडा की उठाया भाई भया इक बर इतर आऊ ना मैं इसे जाने दे रहा हूँ तुम्हे लिके जाओ इसको भया मैं बुला रहा हूँ इतर आऊ ना अगर तुम्हारा दस साल में पैचप हुआ है और तुम अच्छे फॉर्म में भी हो जाकर इंजॉय क्यों नहीं करते अब ये सब क्यों कर रहे हो भया जब आधिराप में लड़की साड़क पर अकेली चल रहे हो तो हमें responsibility फील होनी चाहिए तुमने opportunity फील कर ली ये लो ये टंडा लो लो ना और अपने भाईयों को अच्छे से सबक सिखाओ देखो अगर तुम्हारा heroism कम हुआ अगर अगर कम हुआ मेरे अंदर का hero आया तो तुम्हें छिलना पड़ेगा क्या कहते हो चलो ये बहुत हो गया चलो गर जाओ चलो उड़ो ये कैसी प्रताइए भाईया जल्दी बूचल पर थोड़ा ताव दो इतना heroism काफी नहीं है कम ओन अगर जल्दी चलो आत्में आपस पड़ेगा अरे अर्जन अरे शिवा कैसे हो मैं ठीक हो इस विन लॉंग टाइए पॉलिज में तुम पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स करते रहते थे आखिरगार तुमने कदी दिखाया मेरा छोड़ो अमरीका कैसा है यहां न्यूस होगी सब कूल है ठीक है आओ बैठकर बात करके ठीक है पापा शिवा नमस्ते हर और यश Sundar आई आई यह नमसकार नमसकार आईए यह यह अपड़ए बहुत बड़िया आप अहाँ बहुत खुशी होई यह आमिर्स्टा साहब यह पंडिज जी नमस्कार नमस्कार आईए नमस्कार तुम्हें क्या लगता है शादी पूरी हुई या नहीं जब रामू और चंती आये तो कैसे नहीं होगी भला ए अर्जोन नमस्ते सुर्ण कैसे हो तुम जब से बड़े लिखे लोग पॉलिटिक्स मेरे इससे इच्छी डेवलोम्मेट और क्या होगी खास कर तुमने पाइटी जोन की मेरे लिए इससे खुशी की बाद और खुछ नहीं तुम्हें यूथ लेटर बनाया गया है ना जी सर सुनो शिवा मेरे बेटे के लिए किसी की डूड़ो इसकी शादी करवानी है शौर सर हमारे लाए रिच्टी इसने पसंद ही कहात है नमस्कार मैं जब से वापस आया हूँ गर में बस यही टॉपिक चल रहा है लेकिन मुझे अपनी पसंद की डूड़नी है तुम्हें कैसी लड़की पसंद है मैं इसका जवाब कैसे दे सकता हूँ बस वो घर समाले मैं होश चाहूँगा आईये अरजन यहाँ आओ क्या हूँ अंकल शिवा तुम्हारे बचपन का दोस्त है न अच्छा आदमी हूँ वो एकदम सोना है अंकल वो रिष्टे की बात कर रहे हैं हमारे शुभा के साथ शुभा के साथ बहुत अच्छी बात है अंकल मेरे दिमाग में आई नहीं अभी उससे बात करता है ए शिवा एक मेरी पहचान में लड़की है देखो कैसी है तो यह तो बहुत सुंदर है यह कोई पराई नहीं है मेरी छोटी बेहन है एश बीसी में प्रोजेक्ट नानेजर है अगर यह तुम्हें पसंद है पेरेंट्स को लेकर घर आ जाओ जरूर भाई वो बहुत सिंपल है अमारी फैमिली की तरह भगवान यह दस साल के बाद पहले बॉट्स दे है जो हम सेलिब्रेट कर रहे है हम जिंदगी में कभी अलग ना हो हम हमेशा साथ रहें भगवान मैं गिफ्ट लाया हूँ मैं भी गिफ्ट लाई हूँ सच में दिखाओ हें हम दो बारे इचे साथ किफ ले आए ठीक ही यह बता तुम्हें यह फोटो कहा से में लिए हर बद्दे पर मैं राप को बारा बजे उटकर दीवार फांद कर तुम्हारे लिए फोटोस लेता था तुम्हें लगता है कि बारा बजे मैं सो जाती थी ताकि तुम आओ मैं तो बस सो जाने का नाटक कर दी थी बलकि तीन बजे मैं दीवार खूद कर तुम्हें हैपी पुरत्ते विश करती थी तो मैंने दस साल में दस किस मिस कर दी अब मैं यह इंटरेस्ट के साथ लोंगा चीक है प्लानिंग कर लेते हैं लो प्लानिंग को बस इन प्वक्षियों की तरह ओड़ जाएंगे लेकिन कहाँ? मैंने कहा ना मुझे नहीं बता ए शिवा कहां से आ रहे हो? हम सिमाचरन टाइम पला हैं मैंने अपने पैरेंट्स को तुमारी बेहन की फोटो दिखाई उन्हें वो बहुत पसंद आई तुम पूछ क्यों रहे हो? मैं अभी मा को कॉल करता हूँ सुनो शुभा, उठो और तयार हो जाओ लड़की की फामली तुमें देखने आ रही है अभी तुमारी शादी नहीं हो रही है तुम पहले एक दूसरे को पसंद कर लो फिर कुंडली मिलनी चाहिए देहेस के बारे में बात होगी उसके बात कुछ होगा बहुत टाइम लगेगा कौन सी साड़ी अच्छी लगेगी? ये वाली पहनो हाँ ये वाली ये इसके साथ अच्छी लगेगी जल्दी से तयार हो जाओ नीचे आजाओ बाई साब मेरा बेटा जब भी वापस आता है उससे वापस जाने की जल्दी लगे रहती है इस बार उसने बोला ही नहीं बताओ क्यों? हमारी शुभा के लिए यस देहान से मुस्कराना आओ बेटा बाई साब सागाई वागेरा के लिए परिशान क्यों होना है चलो सीधर शादे का प्लान करते है आप टेंशन मत लीजिए मुझे कुई देजनी चाहिए ये क्या है माँ? आपने कहा था बस देखने आए है ये शादी के बाद क्यों कर रहे है शान्त हो जाओ सब कुछ तुमारे भले के लिए ही होगा बस एक हमारी छोटी सी माँग है सर अरजुन, वाइसदक सेटी में अच्छा मेरीज होल बुक करना शादी में करीब दस अजार दोग आ सकते हैं आखिरकार हम बॉल्टिकल फैमली सेज़ होया है सॉरी सर मुझे इस शादी में कोई इंटरेस्ट नहीं है शुभा क्या बोल रही हो क्या बड़ों से ऐसे बात करते हैं अंदर जाओ क्रेब आस की बातों का बुरा मत मान है का वो अभी एक बच्ची है देखो आंटी मैं कोई बच्ची नहीं हूँ मुझे सब पता है आपका बड़ा बेटा और मैं दूसरे से प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं जलो सर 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 यह क्या अरजुन तुम्हें पता होना चाहिए ऐसे इस्षू को कैसे एंडल करते हैं मेरे बेटे से उपनी बहन की शादी करना चाहते थे तो कम से कम अपनी बहन को पूछ तो लेते तुम दोनों परिवार हमेशा से साथ रहे हो अगर तुम्हें यही नहीं पता कि कि तुम्हारे घर पर क्या हो रहा है तो सुसाइटी का क्या पता होगा यह ठीक नहीं है अरजुन अरजुन जब एक बार पब्लिक के बीच में आ जाते हो इजज जान से ज़्यार जरूरी हो जाती है दुबारा ऐसी बेज़्जिती वाली बात बन करना मैंने तेरा क्या बिगड़ा है आप सही है पापा हमें लड़की पर हाथ नहीं उठाना चाहिए भाए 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 प्लीज मेरी बात बहुत हो भाए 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 ठाना चाहिए कि इस जो हमेशा मेरे और मेरे घर के पास घूंता है फेरी बहन से प्यार करने के हिमत करेगा अगर तुने मेरे घर में बैर भी रखा ना माड़ा लूँगो तुझे मुव हे रुको रुको क्या हुआ सुनो अगर हम दोनों साथ में जाएंगे तो दोनों परिवार जश्न मनाने लगेंगे पहले मैं जाओंगे ओके फिर दस मिनिट के बाद तुम आना अब दस मिनिट नहीं हाँ आदे घंड़े के बाद आना ठीक है जब तुम बाद मानते हो ना तो बहुत क्यूट लगते हो आइ मुंजे प्यार हुआ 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 हाहा मुझे प्यार हुआ प्यार हुआ है यह तो ऊच्छा सांग है अप्री कि यह चोट कैसे लगी कि बाइक फिसल गई थे गिर गया इसलिए सपने राप में देखने चाहिए और दिन में आके खुली रगनी चाहिए ओके ऐए तो कुछ चुपा रहा है क्या है यह बाइक से फिसलने की चोट नहीं लग रही है क्या हुआ है क्या हुआ है छुपा क्यों रहा है बताता क्यों नहीं है उसे क्या हुआ है क्या हुआ है हे रिशी रुको रुको रिशी सुनो मेरी बात रुप जाओ मेरी बात सुनो कहा जा रहे हो तुम रिशी अजय को बहा पर वार जगल बहार निकल अजय कुले मेरे पाये कुमारा कर दो कि एक नगें है जो फिर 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 पा है जो गुजरलिक मेंद एक जहां आख यू भी यूऊ आज़िकले का दरे आज़िए, झाज़ीकले कंवा यू उठाया चर्णियू अरे बड़ों की इज़त करना भी भूल गए क्या क्यों क्या तुम्हारे पोते में है क्या जैसे उसने मेरे बेटे को मारा मैं अपनी पहुच्च से मुझे हाथ लगाने के लिए तुझे जेल पहुचा सकता हो लेकिन इतने सालों के हमारी फैमिली की दोस्ती के वज़े से तुझे छोड़ रहा हो अगर तू या तेरी फैमिली किसी ने भी मेरे घर में पैर रखा, सब को मार डालूँगा तू मारेगा, तू मारेगा, अगर मेरी फैमिली को दूबारा चोट पहुचा लेकी का रहुआ ना गरूँगा मैं क्या करनेगा, हाथ तो लगा बताता हूं रिशी, कैसी पतमिजी से बात कर रहे हो तुम? पापा, मैं बतमिजी नहीं कर रहा है, ये कर रहा है. अगर ये असा नहीं करता, तो बालू का ये हाल नहीं होता. मुझे आज बहुत ही अच्छी बात पता चलिए. पहले मुझे घर में जीतना होगा. दुनिया तो बाद में आती है. अगर मेरी घर में कोई वैल्यू है, तोड़ दो इन सारे रिश्टों को. हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं है. अर्जुम, ये तुम क्या बोज ले? मेरी बात तो सुने. पापा, अगर आपने मेरी बात नहीं मानी, तो आप मुझे खो देंगे. अर्जुम, ये तुम क्या है. अर्जुम, ये तुम क्या है. थोड़ी देर में ये टाबलेट ले लेना ठीक है. अरे इतना अलेट क्यों आई हो? दूसरे घर में बहुत सारा काम था. तु अब डिसाइड कर ले कि तु यहां काम करेगी कि वहां तु दोनों जगा काम नहीं कर सकती है. विजग से अंकापली दूर है और अंकापली से विजग दूर है. क्या बड़ड़ा रही है? उसने भी यही कहा था, इसलिए मैं अपनी भतीजी को वहां भेज रही हूँ. और मैं यहां काम करूंगी, बस यहीं बोल रही था. हाँ, जा काम कर. क्या बक्वास है, तो कल राद तुमने म्यूजिकल नाइट एंजॉए की? तादा ने क्या कहा? उसने भी मुझसे मूँ फेर लिया है. अबे, तुने ऐसे ही किसी को मारा, तो उसने तुझसे दस साल बात नहीं की. अब तो तुने उसके भाए को भी पेल लिया है, पच्चिस साल तो गए. दस और पच्चिस क्या, ये कोई सजा है? मैं क्या से गला तू? उसने मेरे भाए को मारा, तो मैंने रियक्ट किया. एई, मैं राधा से गुस्ता नहीं हो, लेकिन मुझे उसे माफी मांग कर भी बात नहीं करनी. राधा! राधा सुन. रेख, ये हमारा फैमिली मैटर है, तो इन सब में इन्वाल्व मत होना. हम तो पहले भी बात नहीं कर रहे थे, लेकिन तब प्यार था. लेकिन अब कुछ नहीं है, ना होगा. उसे तैंक्स बोल दियो. जैसे बोलना अपने वर्ट्स पर इस बार खड़ी रहे. इनको क्या हुआ, ये ऐसे क्यों है? जैसे हमीने जाने देंगी. कैम्प है न, वहीं कुछ प्लान करते हैं, चलो रहे. सुनोना, ये रिमोट नहीं चल रहा है, देखो तो. बैटरी खतम होगी. ये तो चांटी का रिमोट है. ना ये ले लो. तारीक बदल गई. खुद को भी अपडेट कर लिया करो. अभी कर दो कर दो. हाई हेई बैट जा कोई ने ए बैट ना कोई ने ए बैट जा पवन करल्यान नहीं दिख रहा है हेलो तुझे देखू या पवन करल्यान को देखू नवस्त बैडम आपको अलग से बोलना पड़ेगा समन्ता नहीं दिख रहे बैट ओ हाँ जी बस अभी पहुँच गई है बैबी यह नहीं नहीं यह यह क्या निकल के आ रहा है हाँ हे ची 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 तू तो बकरी चराने वाला लग रहा है हाँ तू डॉक्टर है क्या जो गले में आया पहन लिया कौन यकिन करेगा तू डॉक्टर है आँखे दिखाता है बताओ भी बेबी सिर्कल माटर नहीं करता जब आप किसी से प्यार करते है तो उसकी केरिंग तो करनी चाहिए न केरिंग माइ फोट इसे इंसिक्योरिटी कहते हैं क्या इंसिक्योरिटी वो भी सरपंच साथी बाबु है तो यहां गोमने आया है मैं नहीं जबान फोड़ा संभाल कर चलाओ व और नउटेक बैक के साथ जाएगी तुम सब यहां पर सड़क पर गाने गाते रह जाओगे पर्देशी पर्देशी जाना नहीं मुझे जोड़के समझा और मैं तुम्हारा गाना बनाऊंगा चलो भी अभी अभी यह कौन है जैसे CCI की भैस हो है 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 भैस रो रही है उसको जाके बाद दे चल दी दी है राधा हाई लोकल डॉक्टर अभी तक क्यों नहीं आया बासम है आशी काना हाँ नए पंची आए है तितलिया भी है पंची पूस्ता है नया कोट पैना है हीरो लग रहा है जब हमने टेंट लगाया था तुमारे सीनियर्स ने मिलके उसमें ग्रूप डांस किया था बूल गए अगर मैंने तुम्हें जाने दिया तो तुम भी डांस रिकॉर्ड करोगे कोई आप्शन नहीं है तुम सबको जाना ही होगा गर बेबी तुम जाकर आराम करो तुमारी अटेंडस में देख लूँगा सती बाबुजी येस बेबी मैं अपना काम खुद कर लूँगी अरे हो सर पंची जी बेज़ती करवाली ए बटन क्यों खुला है हां सांस नहीं आ रही गया ज्यादा हीरो बनने की कोशिश की न गाना गाना याद है न इस गाने को छोड़ दे बर्ची निकालने का टाइम हो गया चल तेरी साइकल में पंचर हो जाए आँ डॉक्टर पंची ओ सुनो दो बड़ा करके अलग अलग टीम बना लो जाए तुम उधर जाओ तुम उधर जाओ तुम लोग उधर जाओ वाकी उधर जाओ ए पंची ओ तुम दोनों टीम में हो तुम भी उड़ जाओ मेरे घर में बच जाना वहाँ कोई बीबार नहीं है अरे वो नहीं है बस हैल्थ चेक अप करेंगे मैं हाथ जोडता हूँ मेरे घर में सब ठीक है अरे ये क्या हो गया अरे बुट्टा बाबुरू तो निकल लियो ये देती हूँ उठकर भागने लगेगा भाग गया तो ठीक है ओपर चला गया तो मुझे तो डाउट है मुझे तो डाउट है ये जिन्दा भी है या मर गया इसने वसियत भी नहीं दिखी है एक आदमी मर गया क्योंकि तुमने टाइम पर हेल्प नहीं की ये तो सुना ही होगा तुम दोनों कुछ नहीं करोगे तो यही होने वाला है वाजवटो तुम इतार आओ ये तो जिन्दा है कोई बिल्डिंग से थोड़ी ना गिरा था ये पेड़ से गिरा था सुनाओ तुम लोगों ने काफी गड़बड कर ली है तुम दोनों अब अलग-अलग हो जाओ यही ठीक है जाओ तैंक्यू सर ये लो दीदी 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 आदे घंटे में मेरे पापा आ जाएंगे उनको चेक करके जाना प्लीज सुन चलें क्या एक पेशन्ट है तुम लोग जाओ ठीक है बाद में मिलते हैं तैंक्या जाओ में मिलते हैं तैंक्या कर दो और सबते हैं कर दो कर दो जिस्टरबेंस हो रही है इसलिए बंद की है एए आखों से कबड़ी खेली लगता है अंदर क्यों नहीं चला जाता साथ वाला रूम खाली कर दूग्या मैं तुझे देख रहा हूँ तेरी कॉंसेंट्रेशन कहां पर है पढ़ाई नहीं करता क्योंकि तू गाउं में नया है मैं तुझे एक बंपर आफर देता हूँ मैं आख बंद करके तीन बार चुटकी बजाओंगा और तू गायब हो जाएगा अगर तू नहीं गया तो तू हमेशा के लिए चला जाएगा साथ ही बाबूश कांटिंग स्टार्ट्स ना एक दो तीन हे तू डर गया मजसे पंगा मत लेना गाना गाना गवाऊंगा तुझसे मैं रास्ता बूल गया हूँ बता दो क्या तू दिप्ता खतरनाग है लेकिन तू तो बच्चे है चल रास्ते में रोग दियो देवी के लिए खाना लेना है कैम्प कैसा चल रहा है तू ने किसी का ट्रीट्मेंट किया लेकिन तू कैसे करेगा तुझे तू कुछ आता ही नहीं है तुम सब अब डॉक्टर बन जाओगे तुम्हारे पास कोई सरदर्द लेकर आया तो तुम हैंग ओवर समझके 90 ml बोल दोगे कितना फनी है रास्ते का पता ही नहीं चला तूने कहा तुझे एड्रस ही नहीं पता लेकिन तू तो सही चगा ले आया अंदर जाकर दूद पी और सोजा तू तू तो अच्छा आद मी निकला ठीक है मैं तेरा दिल क्यों तोड़ूँ चल प्रीज आये बादाम बादाम बोलो काचा बादाम ये सिग्रेट पी रहा है ये शराब पी रहा है और ये लड़की के बीचे पढ़ा है तू मेडिकोज हो ये साइकोज हो तुम्हा पता है तूम क्या कर रहे हो और कहा कर रहे हो आई नीड डैम एक्स्प्लेनेशन रुको जरा अभी मैं दक्टर को फोन करता हूं सर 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 प्लीज सर तूम लोगों पहले सोचना चाहिए था सर प्लीज सर प्लीज सर प्लीज तोते क्या सर पंच जी तुम भी पीते हो क्या तुम हैं कोवा के साथ कोवा बोल रहे हो तुम तोते हो क्या आप लोगों को कवे के साथ हिसाब बराबर करना है क्या कोट पहन लो कोट पहन लो रे मैं क्या कोई तोता हूं जो शराब के लिए पेड़ पे बैठ जाऊंगा हां मैं जंगल का शेर हूं ए तुमने गेट बंद किया तुम्हारे लिए ये खेल होगा मेरे लिए एक शिकार है मुझे क्यों मारा एए तुझे क्या है मैं किसी को भी जीड़ू वो तेरी बहन है क्या हर लगकी जो मुझे भाई बोलेगी मेरी बहन एए मेरी शकल तुझे बहस्चराने वाली लगती है और क्या तुने कोई FRCS किया है और ये लंदन है ऐसा नहीं लगता कि तुने दाड़ी बढ़ा है ऐसा लगता है कि तु दाड़ी में बढ़ा हुआ है क्या रे तु मेरे लिए रूम बनवाएगा है है अधराबाद से एक वोटर के लिए मैंने वाल वबस बुलाई थी तेरे लिए रूम नहीं बनवा सकता है हाँ हाँ अरे सरबंजी थके होगे लग रहे हो एक पैक लोगे क्या आपका भी बुड़े नहीं होंगे सर हाँ थैंक यू चेर्स चेर्स रे इतनी खतरनाक पिटा ही क्यों जिस हाथ में थपड मारा उसे दर्द हुआ ताकि गाल को थपड लगे कुछ क्रेटिव करते हैं न सर नाइट इस इस तिल यंग चलो बिरे गाना गाते हैं मासता आइडिया है सर तुम मेंसे कौन कायागा मेरे भाई है एक टिंग हो गई चलह अफ गानागा में गा गा ओँ कौनसा गाना गा एक तू जाना नहीं क्यो है क्यों गोँ वत्मेन के जासे चोटकी कौन 바ाएगा और भंक काौन को हुँ सर तरिदम बचाएगा।ट शच्टेन वॉ कैसे करूं सरे다면 उससे उससे रिधम बनेटी ना। करना यार। ओके सर। शच्राक पर्देशी जाना नहीं तू जाना नहीं तू जाना नहीं। वह गश्राओर सबस्क्राइड रगण है ये गाना ओक्षपत। पर्देशी यो यार पर्देशी तू जाना नहीं तू जाना नहीं मुझे छोड़के पर्देशी मेरे यारा वादा निवाना मुझे अब घर जाना है आप यही गाना सुखविंदर बाची के स्टैल में काके दिखा चलो शुरू हो जाओ सुकविंदर एसे स्टार्ट होता है साथी बावुं ऐसे स्टार्ट होता है इसीलिए इसीलिए यलाव स्टृभ देखो कैसे रॉप करता हो ओ पर लेशी एक पर देसी टू जाना नहीं श्रेशक ऑड़र पमगजे च्छोड़ते ये गाना अब हर्यान्य में गाते भाई पर्देसी बेंतरी दुरूआज है हर्याना रंदीधिनद्ध क्या कमाल का एक्टर है हर्याना के नाम प्ष माँटीवलनी चीहिए ज़ीए परदेशी परदेशी जाना नहीं हमें छोड़के परदेशी मारे आरा वादा मारा मन्य आद रखना कदी भूलना जाना है क्यों सर यूं को मस्त था काटी चिछे बस यहीं मोशनी क्यों दिखाया सर मारेंगे नहीं यहीं बात हुई थी ना सर मुझे जाने दो सर बॉड़ी बहुत पेन हो रही है कहां जाना है एक को पैक और ले सर बस आपने काने को गोला सर अब कॉंसर्ट क्यों करा रहे हो सर मैं आपको कभी याद नहीं करूँगा मैं जाता हूं बाट ब्लड इटियर्ट सर बेवी को कुछ बताना है मुझ पर क्यों नहीं चड़ जाते हो तुम बेना दिमाग का तोता जहां जा रहे हैं वहाँ पर बस नहीं जा सकती है चेलिए यह सब इंतिसाम किया है दिमाग मत लगा और जल्दी से बैठ जाओ रिशी का है वो पिछले रिक्षा में चला गया वहिया क्या हुआ कुछ डॉक्टर के रिक्षे का एक्सिडेंट हो गया वो कहा है यहीं पास के हॉस्पिटल में लेकर गए हैं झाथ बाच्टर के लिए जाओ झारे पास के लिए से डादिए झाओ जाओ पास के चाहँ है झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम लड़कों को ऐसे आइडियाज आते कहां कहां से हैं बोक लगी तो आटमेटिक आजाते हैं तुमने ये कितना अच्छा सेट किया है वाइजाक के हर घर में मिनी बीच है ज्यादा लवर्स को यह नहीं पता होगा है अच्छा सेट ना कि मुझे ये पसंद नहीं है क्या अपने ही घर में अजनेब्यों की तरह मिलना मुझे बहुत बुरा लग रहा है सब कितना अपसेट होंगे ना सही का मेरे घर में कोई भी खुश नहीं है अभी तक तो बस हम दोनों में ही लड़ाई थी पर अब हमारे घरवालों में भी लेकिन तुझे पता है कि हमारा प्यार का पूरा होगा जब हमारे परिबार मिल जाएंगे वो करीब आएंगे तब ही हम जीतेंगे तुम सही कह रहे हो मुझे नहीं बता कि क्या उन्हें हमारा प्यार मंजूर होगा लेकिन उनकी खुशी में हमारा प्यार जरूर है हम उन्हें एक जरूर करेंगे चलना चाहिए न मेरा भाई घर के अंदर है और तुम्हारी घर तुम्हारी माँ च्छा मून खराब करना तुम्हें तुस्ते सिखे चल चल जा मुझे बस लगा कि अर्जुन के लिए रिवेंज प्लैन कर रहा है बस अगर रिवेंज करना तो उसकी शुरुआत तुछ से करनी पड़ेगी मुझे लगता है इसके पुराने खाव भरे नहीं है एक और दे देता हूँ क्या बालू रे बैगराउंड में जो लव स्टोरी चली वो बढ़िया थी लेकिन चुरू कब होई मैं बस वही जानना चाहता था देट सौल जो तुझे पता था तो पहले उससे बहुत कुछ कर चुका है मुवन कर और अपना काम कर क्या लगता है अभी ठीक नहीं हुआ है क्या भागिया से ओके ओके कैसा है अच्छा है लेकिन तुम्हारा ये लव कब स्टार्ट हुआ हां सच में यह टॉपिक क्योरियोसिटी जस्ट क्योरियोसिटी इस पर मुवी बनाईगी क्या मुवी तो तुमने पहले दिखा दी अब मैं क्या मुवी बनाऊं कि तेरी बेहन ले कुछ बताया क्या नहीं और तुम्हारे भाई ने वो तो अर्चुन रेड़े के जैसे अक्टिंग कर रहा है अब हम क्या करेंगे आप्रेशन बादासा मैं समझी नहीं एक मिनट कर दो अब मैं ममा मुझे लगता उनकी साड़ी यहां आपी है अपना मू बंदरा को नो ने मांगी क्या ममा लगता आपके साड़ी वहां उड़के चले गए वो वाली तुवार पे उसने ही दी थी उसे ही रख लेने दे ओहो ऐसा क्या यह देख यह वाली साड़ी इसने दी थी यह ले पटर अपने आप शांता अरे शांता जी क्या हुआ तू साड़ी साड़ी चल्लाती है न यह पड़ी है उठा ले गंगा गंगा जी तुझे सफाई के लिए कपड़ा चाहिए था ना ले यह लाल साड़ी उठा और इससे सफाई का कपड़ा बना अरे रे हमने तो बहुत सफाई के कपड़े देख लिए हमारे पास है तो हे इसे लेकर आना बोल रही है बहुत देखे हैं ये क्या था उन्होंने बात तो की ही नहीं इन दोनोंने न वर्ल्ड वार शुरू कर दिया है अब हम क्या करेंगे वहाँ देख ओ हलो अब प्लान बता मैं तुम्हारे बारे में ई सोच रही थी करना आदे कैम के लेगे हां वह य। तुम्हें लगता की तुम्हारे मदरज आत्य आ सकती है शुक्रवार देवी मा का सेंटिमेंट तेरे जैसी मॉडरन लड़की वो समझ मनी आएगा है वो देख देवी मा सब को आशरवाद देना मैं उसके पीछे क्यों जाओं अब वो मेरे पीछे आएगी मैं उसके पीछे क्यों जाओं अब वो मेरे पीछे आएगी डॉक्टर बाबु डॉक्टर बाबु पता है मैं आपको कितना पसंद करती हूँ मेरी बेहन को भी आप बहुत पसंद हैं बेहन इधर आजा आजा डॉक्टर बाबु जी अरे डॉक्टर बाबु डॉक्टर बाबु दीदी देखो डॉक्टर बाबु डॉक्टर बाबु मैं और बहना तुम्हारे बहुत बड़े फैन हैं सच्ची हम सीरियल का एक भी एपिसोड मिस नहीं करते डॉक्टर बाबु आप इस मंदिर में आते रहते हैं क्या आप दीपा को भी अपने साथ लाए हैं यहाँ पर वो मैडम मैं मतलब आप उस चुड़ेल मौनिता के साथ आये हो अरे मैडम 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 यहाँ शूटिंग के लिए नहीं मैं खुद से आया हूँ अच्छा अपने देखा दीदी डॉक्टर बाबू कितने दार में क्या है इस बात में कोई शक नहीं है इतना कुछ होने के बाद भी यह अपनी पत्नी और अपने बच्चों के साथ रहा है मैं साथ रहने में मजा है उसकी बात ही अलग है बिक्रे फोलों के जब माला बनती है भगवान की शोबा और बढ़ जाती है ठीक है फिर मैं चलता हूँ कितनी अच्छी बात बोली से उन्होंने साथ रहने को कैसे भगवान की माला से चोड़ दिया कि सही कहा दिदी डॉक्तर बाबु किसके अगा कि अगर्ट करेगा ना वोजन्ट अपिसोड का सीरेल है ऐसे कैसे चलेगा वहां देख एमबबी पी कॉलनी कॉलनी चलोगे कि येस क्या रे ट्रीट बोलिती खा लियात आई है लड़की को जब ट्रीट देनी होती है उससे कुछ लाने की ज़रत नहीं होती तो तो पूरी प्रिपरेशन के साथ आई है तुम्हें बटरफ्लाय पता है न क्या बटरफ्लाय केस ये लाँ होंदी निक्स्ट लवेल होंदी इद्धे एनजी तो मंची प्लान वेसी मने फादस निकाल पे इन्टे ना के ओडर लेस्त ना एन्टरा ट्रीट अवागाने टोन मारंदी मुरी प्लान लन्डी ने येला नुना कोड़ थिरू तोंटबा अंटे नेनु प्लान चयले ना प्लान बनाने में बहुत दिमाग लगता है पता है न अच्छा तुम्हें दिमाग नहीं है हाँ सही का ठीक है, तुम अपना प्लान बनाओ, मैं अपना प्लान बनाओंगी प्लान एक तम चैलेंजिंग होना चाहिए, सिंपल नहीं मामा मामा मामा, पापा के लिए है, मैं ले जाती हूँ, मैं दे दूँगी को मैं पड़ प्लान बनाओ बबक मैं अपन में कौफी वह रख दो ओके हाई ब्रो क्या कर शहा है भाई मैं तो महरे बारे में सोच वहा था भाई येस रात भार तुम मेरे सपने में थे ब्रो अच्छा मैं तुस्से मिलना चाहता हूं ब्रो कि है येस हें मैंने एक्सटर ओडनेरी प्लान वर्ल लेए तुम्हारे पापा दो बोल्ड हो गए बस अब मिरे पापा मांजा है मैंने शुपर ओडनरी प्लान बनाया तेरे पापा क्लीन बोल्ड हो गए मेरे बापा नोबड़ेगा पहली हम मैं बता थी हुख, पे पर बता. मने न अपनी पापा का मॉबाइल लेकर तंहारी पापा के मॉबाइल ॲेकर मेसेज कर दिया. परता युक्ति रिपलाय किया. नो, रिपलाय किया? फहे फट फट ये पूछा कि तु क्या कर रहा थां? मुझे लगी राधा तू ही रिप्लाइ कर रही होगी तू मैं तू मसे बात कर रही थी क्या? तूने फॉन क्यों उढ़ाया? मेरा सारा प्लैन चॉपट कर दिया हेलो, पहला टेक्स्ट मैंने किया था मतलब पहले मैंने सुचा था पुझ भी हो, प्लैन तो फेल हो गया ना? छे, मूड आफ कर दिया मूवी हम चले क्या? पुरानी मूवी, क्योंकि वहाँ कोई नहीं होगा ज्यादा मत सोच, मेरा भी मूड खराब है क्या बता ठीक होजे? पुरानी मिठक भी मूवी, क्योंकि वहाँ जा क्योंकि वहाँ जरादी मिठक भी मूवी, क्योंकि वहाँ हमें उन्हें मिलाने की ज़रूत नहीं है वो तो कभी अलग ही नहीं हुए वो एक दूसरे की जान है तुम उन्हें नहीं समझ सकते हैं लड़कियों के साथ क्या खिलना वो हार में से डर रहा है हाँ हाँ आजा भाई ये ये पकड़ कमान रिशी कमान रिशी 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 करेंब दो.. येस! ये ये यदो आप चीटिंगे ये कि अचीटिंगे इसने? मैं चीव आपः.. वो यह बँटार को अलोगार कि अलोगा हुआ है अलोगा लुट हुआए कि अलोगा हुआ है तुझे के है? मेरी बेहन के आसपास क्यों घूम रहा है? ऐसा निये भाई. भाई को न है तेरा? भाई बतारों रोड पर सीन मत बनाओ. ए तेरी हिम्मत कैसे भी मुझे वान करने की? मुझे और निक्स देगा तू? अर्जुन, रोल पर हंगावन नहीं, यह अलेक्शन टाइम है, यह सही वक्त नहीं है. इलेक्शन के वज़े से छोड़ रहा हूँ. मैं तुझे कुछ नहीं कहूँगा. मैंने आज तक तुझे तेरे नाम से नहीं बुलाया. मेरे लिए तू बुझी रहेगी. वो लड़का तुझे मुझे से ज़्यादा इंपोर्टन्ट हो गया है, तो उसके साथ गुम रही थी. ठीक है, मुझे पर बस एक फिवर कर. आज से मुझे भाई बुलना बंद करते हैं. अब तू क्या करेगा? अज से जहाँ वो होगा, वहीं मैं होगा. मदू जी, चलू मैं. कहाँ? अब भी सर आ गये, तो पूछना छोड़ देंगे क्या? सब खो आने दो. कहाँ मैं! ये मैं आगा! ये खाओन है, मुझे क्या करना है? लगता है इसके पास वहूद वोइट बंक है. उसके जाद में मिलो. अंकल, छोटे हो लेकिन सॉलिड हो अंकल. इस बार आप ही मैर बनोगे, अगर मेरा भाई चाहेगा. मैर मदू जी, जिन्दाबाद! मैर मदू जिन्दाबाद! मैर मदू जिन्दाबाद! तुम लोग क्या कर रहे हो? निकलो, निकलो! तुमने हमें बुलाया नितो जाने को कैसे बोल सकते हो? भाया! भाया क्या बुल रहे है बे? क्रिश्न, क्रिश्न. क्या अंकल? क्रिश्न और जुन का क्या रिष्टा था? ब्रादर का. भाई तो मैंने बोला? मदुजी, इनके साथ कैमपेंज शुरू नहीं होगा. इनको जाने को बुलो. हेलो मास्टर, हम तुम्हारे बुलाने बनी आए. हमारे हिरो ने बलाया, तो आए है. कौन है हिरो? ये ने. वो आ गए. ये मेरे फैंस हैं. ये थमारा लड़का है. ये बस मेरे लड़के नहीं है. वार्ड डिवीजन के मेंबर भी हैं. आथी हूँ तुम्हारे आप तो बात्जेत का कोई चरूरत ही नहीं है. शुरू करो. मेर मदुजी, जलो. जिन्दाबाद! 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 बहुर्ण लड़की की तीर पे! दोर्ण लड़की की तीर पे! बहुर्ण लड़की की तीर पे! जिन्दाबाद! तुमको लगता ही हमें वोट देंगे? हम कोशिश करेंगे तो जी जाएंगे. एड़ इटम चेंज. एक चांस एक चांस तुम पापली मदू को एक चांस एक चांस तुम पापली मदू को एक चांस दादा जी इस बार तीर पर हमारे मदू बाबुजी को बोर्ट देना हा चिन्ना चिन्ना आई मेरे चिन्न को क्या हो गया चिन्ना ए साय नो जो क्या हुआ इसे देखो ना इसे करण लगिया है इसे आभी होस्पिडल लेकर जाना आओगा सुलो चिन्ना एए गाड़ी निकालो जल्दी करो अरे गेट खोलो ना बेंजी जल्दी बताइए इस आउस्पिडल ले जाए आप जा क्यों मेरे पास पैसे नहीं है इस अब पैसों के बारे में क्या सुच्छ रहे हो इसको लिए बेले निए हॉस्पिडल बेले निए नोची राखस दो बड़ रहता है जाओ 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 ए लॉजिक जाके उन लोगों को देखना क्यों खड़े हो वहाँ पर एई तो मुझे परिशान लग रहे है पहली बार वोट डाल रहे हो तुम जाओ मैं आता हूँ पहली बार मेहरा फेरी ये मेरा आदमी है और वो भी और वो यूथ लीडर है वो सपोर्ट कर रहा है क्या उसे रोकना चाहिए ये पॉलिटिक्स का हिस्सा है इससे दूर रहो तुमारा क्या मतलब है मैं बाहर रहो इससे दूर रहो मैं आए हापने साले आर्जुन के लिए हूँ ओ हो ऐसा है तुम्हें लगता है कि ये कोई लड़की का मुद्द है पॉलिटिक्स है चुप चाप निकल जाओ तुम्हें अुप लड़की का सब्सक्राइब है तुम्हें लड़की रिंउर्पक्रा कि लिए को टीक्स का बादे सुप्सक्राइब है सब्सक्राइब और जैसे पेड़ा करने का निकल देड़ी वह जम प्याइब जाँ पेड़ा निकले जन्मार आप यह उट्सक्राइब उसे जेल बंद कर रहा हूँ है कि इलेक्शन में घडबड़ी कर रहा है परिशान कर रहा है इनकी वज़े से मैं पाल टीमे। स्टूडेंट्स को पार्टी एलेक्शन्स में क्या काम है लेकिन जाओ इसे, जेल में डाल दो जाओ जल दे समाज सेवा पार्टी ने जीवी एमसी एलेक्शन्स में भारी भावमत से जीत हासल कर ली है युवानित आरजुन प्रसाद की एहम भूमी का रही पार्टी ओफिस में जशन का माहौल है यहां साइन करिए ओके, थैंक यू यहां क्यों आया हो? ऐसा कुछ नहीं है पापा निकल जाओ यहां से नहीं पापा मेरी बाप तो सुनो एई! तुम्हें मेरी बात माननी चाहिए और तुम मेरी बात नहीं मान रहे हो छे! चलो यहां से चलो! यह जीत प्रगती की है या प्रेणना की? खत्रे में है अरजुन प्रसाद का राजनेतिक करियर वोट के लिए नोट में उलजे हैं अरजुन प्रसाद हाँ, अरजुन सर ने हमें पैसे दिये इसलिए हमने उनके बाटी को भूज़ी यह आप कैसे कर सकते हो? क्या आपको नहीं पुना कि पैसे के लिए वोट करना कलत है? अरजुन प्रसाद के राजनेतिक करियर खुले कर बढ़ गई है परिशानिया अरजुन यह क्या है? सर मैं पैसे क्यों वाटूंगा सर एक लड़के को करेंट लगा था और उसकी हालत खराब थी सर मैंने उसे इलाज के लिए पैसे दिया ओ सुनो यूथ लीडर कहानिया मत बनाओ तुम से एक्स यूथ लीडर बुलाओ यह हो पकड़ा गया सुरी फॉर दे इंटरॉप्शन सर हमारे पास मिस्टर अर्जुन को केस्टिडी में निजाने कार्ण से स्पी साब एक मिनट आप प्लीज बैठ जाओ अर्जुन पॉलिटिक कोई पंखोडी नहीं है पत्थर है पूलों को लक्ष नहीं है पर पत्थर कभी नहीं चुकते हैं राना तुम अपना लक्ष से चूप गए अलक्स अर्जुन सर ने हमें पैसे दिये इसलिए हमने वोट दिये लेकिन क्यों क्या आपको नहीं पता पैसों के लिए वोट करना गलत है जब ऐसे पढ़े लिखे लोग पैसों से वोट खरीद रहे हैं तो हमें क्यों नहीं लेने चाहिए अर्जुन इन दिनों कुछ अच्चा करना लड़ाई लड़ने के बराबर है अगर तुम्हारे सूच महार हो तो इसके लिए तुम्हें लड़ना होगा आखिर तक खड़े रहना होगा देख है अचले चलो अर्जूत रहे होगा आखिर्ण से श्रत तक खड़ना होगा आखिर्ण कर दो भूज अपिए भी चाहें कर दो यह अगिक अगड़ी । कर दो प्रण्द के लो के लोा है क्लेस में अपिए सुरूर क्लेस संब क्लेसी दूब क्लेसी थैस क्लेसी ज़किए कि अज सकत एक जंगा। कर दो चीक कि यद्ट वुडियो मुझे आई जो, इसैंगो अलजु झाल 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 मैं तुछे देखता हूँ तुछे बात में देखता हूँ तुम तो हमारी फैमिली उसको फिर से मिलाने के कितनी खोशिश कर रहे थे जब सब कुछ ठीक हो रहा है तो अब ये क्या कर रहे हो खोश रहने का मतलब है साथ रहना मतलब सब के साथ मुझे जाना होगा एए क्या तुझे लगता है कि तुझे अभी जाना चाहिए हाला कि हम गलत हैं पर मुझे समझाने के लिए आगे आना होगा ये क्या है पापा? ये क्या चल रहा है? मैं कौन हूँ? इस घर में मेरी क्या जगा है? वो छोटा है उसने मुझे पर हाथ उठा है आप मेंसे किसी ने उसे गलत नहीं कहा आज मेरी फैमिली ने मुझे बेवेकूब बना दिया अभी डिसाइड करो कि मुझे आया रहना है कि नहीं अभी क्या भी डिसाइड करो आगर हो कां तू? हमारे बीच में बोलने वाले हमारी दोस्ती पचास साल पुरा नहीं है हम तोनों हमेशा एक साथ रहने वाले बच्पन के जिगरी दोस्ते हैं और तो तो ये भी नहीं जाता, जब तो छोटा बच्चा था हमने आज तक अलग टीम में क्रिकेट नी खेला क्योंकि अगर खेला तो हम दोनों में से एक को हार नहीं होगा इसलिए हार हो या जीथ, हम दोनों एक हैं ऐसे अच्छे दोस्ट शहर में आते हैं और अपना काम करते हैं और सुखी जीओं जीते हैं तो कब पैदा हुआ था और अब जब तुम लोगों के बीच में लड़ाय हो गई तो तुम चाहते हो कि हम बात न करें फिर कहां का नियों आई ए कितनी भी करीबी दोस्ट हो सकते हैं लेकिन उनकी पसंद में हमेशा अंतर होता है शादी के इतने सालों में भी मैंने कभी उनकी पसंद को अलग होते नहीं देखा है क्या तू ये बात जानता है? उनकी दोस्ती की वज़े से तुम अच्छे दोस्त बन गए तू ऐसा क्यों है? क्यों है ऐसा? सही कहा आपने आपकी दोस्ती पर आपकी और मा की बात बहुत अच्छी लगी उस दिन लड़ाई के बावजूद मैंने आपकी दोस्ती के वज़े से उसे जाने दिया लेकिन उसने मेरा पीशा किया मुझे बदनाम किया उसने मुझे आज पागल बनाया मुझे चारों और दोड़ाया मेरी फैमिली का एगे मुझे ही विलन बना दिया अब मैं उसे नहीं छोड़ूगा पापा मार दूँगा है आज किसी की बात निसुनगा पापा आप उसे रुखी ना अर्जुन उन्हें मेरे घर में कदम कैसे रखा और जून, भाई मेरे बास सुनो आई किसको बोल रहा है तो लौनत, मन बुद्धी तू स्रिफ अपनी साइट से सोचता है तुझे स्रिफ अपनी रेपिटिशन की तिवार है अगर वो नहीं होता तो जानता हमारी कितनी पता में होती अंकल, तुम, जब रहा है अगरी सब बताया नी, तो कभी बतानी चले गाई से एए, कहा जा रहे तुम लोग? ओ, भाग रहे हो डरने की सरोत नहीं है मैं तुम्हारे प्यार के खिलाफ नहीं हूँ मैं ही क्यों? हमारे पापा भी कभी तुम्हारे प्यार को मनाने ही करेंगे लेकिन अगर तुम भाग जाते हो तो, उनका क्या होगा? सुभा, प्यार करना गलत नहीं है लेकिन तुम गलत समय पर करने की गलती कर रहे हो बिना ये समझे, कि भाईया ने उसे मार कर गलती कर दी गुस्से में उन्होंने मेरे भाई को मारा और मैंने भाईया को मारने की गलती की अरे, हमने ये सारी गलतियां कियें और इनके से हम घरवालों को दे रहें ए, अर्जुन ने मुझे क्यों मारा, ने कॉसी लॉस्ट इमेज और अगर तुम उनका समान शीन लोगे, वो तो मर जाएंगे मुझे कुछ टाइम दो, मैं अपने परिवार को फिर से मिलाँगा और तुम्हारी दोबदाम से शादी करवाँगा पसो बलेती वसीम कृष्णा के बेटे की, मिस्टर मालापरम बलराम की बेटी की शादी सबसे अलग होगी बरोसा करो सौरी यार, मैं बहुत से इल्फिश हो गया था पहले हम अपनी फैमिलीज को एक कर दे, फिर शादी करेंगे चलो चलते हैं शबाद अंकर, आप यहाँ? फिर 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 पल के लिए मुझे लगा मैं गिर रहा हूँ और तुम्हें गिरने से बठा लिए हम अपनी कोशे के लिए आपके कर्सदार हैं अंकर आपको गिरना नहीं चाहिए मैं आपको गिरने नहीं दूँगा मजे आपकी मदद चाहिए आप वादा करो कि आप इसे किसी को नहीं बताओगे हमारी फैबलीस वैसे ही परिशान है तू अपनी बेहन के भाग जाने के बारे में सोच भी नहीं सकता अगर ऐसा होता तो क्या तू बाहर कदम रख पाता कर पाथा पार्टी खूम पाता गईंग तू हर वक्त हमें दोश देता रहा कि हम एक दूसरे से बात क्यों करते तु जानता है क्यों है अखिरसा क्योंकि हम नहीं चाहते कि तु बुरा मैसूस करे ये तेरे लिए रिस्पेक्ट है तु कहता है ये तेरे चारो तरफ गोंता है पता है क्यों हमें फिर से मिलाने के लिए एई जो गल्दी तुम दोनों से हुई थी वो उसे सुधार ना चाहता है ये कब समझोगे I'm sorry Rishi आप मुझसे माफी क्यों मांग रहे हुँ भईया मैं आपको देखकर बड़ा हुआ हूँ कि आपने कौन सा ब्रेंड पहना है मुझे वही पहनना चाहिए अरे वो इस ब्रेंड की बाच पहन रहे है मुझे भी वही पहनने चाहिए मैं ऐसे ही सोचता था मैं आपको कैसे मार सकता हूँ भईया मैं आपके और मेरे बीच में इगो क्यों आने दूँगा मुझसे गलती हुई है सॉरी भईया भोल जाओ की मुझे पहले अंकल से माफी मांगनी चाहिए चलो चले हूँ आप पहले चाहूँ मैं बाद में आता हूँ हेई किसी के घर बिना बुलाया नहीं आना चाहिए मैं चाहता था कि मेरा बेटा मेरी बात माने ये नहीं देख पाया कि तुम बहुत अच्छे से देख सकते हूँ मुझसे गलती हो गई रामडो अपनी बेटी के शादी मेरे बेटे के साथ करेगा या नहीं करेगा चंटी हाँ मतलब मेरी हाँ कुछ और अंकल बुची क्या तुम मुझे भाई मानती हो अर्जुन वो बगल का लड़का है तुझे कैसे पता लगा वो उसे पसंद करेगी वोड़िया ये असली दोस्टी शादी के नाम पर उसे खराब मत करो ऐसा नहीं अंकल अरे यही हमारी दोस्टी की सही मिसाल है रॉइट सॉरी रिशी मैंने तुम्हे फिर से गलत समझा बस बहुत हो गया चाओ जाओ जाओ पापा उस तरो चाओ आप इदर आओ अंकल मुझे रादा पसंद है मुझे सिर्फ रादा ही पसंद है अंकल अगर मैं कभी शादी करूँगी तो बगल वाले लड़के से ही करूँगी सिर्फ इस लड़के से करूँगी